Welcome back to channel everyone. आज का जो ब्लॉग होने वाला है वो है रेशम यानी सिल्क के ऊपर। तो अभी मैं हूँ अपने गांव के जस्ट नीचे। ये हमारे गांव के खेत हैं पीछे जो आपको दिख रहे हैं, और पीछे आपको हमारे गांव की पुल भी दिख रही होगी। तो अभी मैं जाऊंगा अपने गांव से 2 किलोमीटर दूर पालपुर नाम की जगह पे। वहाँ पे सिल्क की खेती हो रही है। खेती इन the sense रेशम का जो कीड़ा होता है उसको वहाँ पे पाला पोसा जाता है, और जिसको नहीं पता सहतूत के पेड़ पे होता है वो, तो वहाँ जाके देखेंगे कैसा कुछ हो रहा है। तो अभी चलते हैं, आप थोड़ा बहुत ड्रोन शॉट एंजॉय करो और मेरे ये पीछे का व्यू एंजॉय करो। मैं आपको मिलूँगा सीधे पालपुर में। तो अभी अभी हम आ चुके हैं पालपुर में। मैंने जैसा आपको बताया था कि रेशम की खेती आपको दिखाऊंगा। तो अभी मैं जिनके घर पे आया हुआ हूँ उन्होंने पेड़ लगा के, मेरे पीछे जो आप देख रहे हो सहतूत के पेड़ हैं बेसिकली। तो इसके जो ये पत्ते हैं, इन पत्तों के खा के रेशम का कीड़ा जो वो जीवित रहता है और एक महीने में बड़ा हो जाता है, उसके बाद रेशम देना स्टार्ट कर देता है। तो ये लोग यहाँ से रेशम निकाल के उत्तराखंड गवर्नमेंट्स को देते हैं। तो बेसिकली जो स्कीम है उत्तराखंड गवर्नमेंट की स्कीम है, जिसके अंडर इन लोगों ने यहाँ पे सारे सहतूत के पेड़ लगा रखे हैं। मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। तो ये सामने घर दिख रहा है, घर भी इन्हीं का है। तो वहाँ से लेके यहाँ तक इन्होंने पूरे यहाँ सहतूत के पेड़ लगा रखे हैं। साल में 2 बार जो रेशम का कीड़ा होता है वो गवर्नमेंट के लोग ही इनको देने आते हैं, और 1 या 2 महीने के अंदर जब वो बड़ा हो जाता है, रेशम जनरेट होता है उससे, और उसके बाद वो इसको वापस गवर्नमेंट इनसे ख़रीद के ले जाती है। तो और हमारे यहाँ का जो वेदर है उसके हिसाब से रेशम का कीड़ा सही भी हो जाता है।
मेरा नाम किशन सिंह है और मैं पालपुर से हूँ और आपको ये रेशम के बारे में जानकारी दे रहा हूँ।
वैसे बेसिकली हमारे यहाँ पहाड़ में तो जो है लोगों ने शुरुआत ही करी है। अभी हमने 2016 से इस काम को शुरू किया है और एक साल में 2 बार इसकी फसल होती है। ये आपको देख रहे हैं अभी छोटा है, अभी हमने इसकी कलम की है तो ये अभी इससे जो है 4 गुना बड़ा होगा ये पत्ता।
ये
अभी ये शुरुआत है, अप्रैल में इसका जो है कीड़े का वो होगा। अप्रैल और सितंबर 2 महीने में की जो है क्रॉप होती है।
अच्छा, एक अप्रैल में एक सितंबर में।
तो केवल हाँ, एक अप्रैल में और एक सितंबर में वो वही आएंगे गवर्नमेंट वाले, वो कीड़े दे जाएंगे हमको ट्रे में।
वो गवर्नमेंट के लोग ही आते हैं देने आपको
एक ट्रे से हम जो है कम से कम 25 ट्रे जो है बनाते हैं। हाँ जी, वो जैसे जैसे ग्रोथ होती जाती है डे बाय डे, तो ये पत्तियाँ उनको काट के जो है दिन में 4 टाइम, हाँ 4 टाइम खिलानी पड़ती हैं, बिल्कुल खिलानी पड़ती हैं।
रेशम के कीड़े। अच्छा, 4 टाइम खिलानी पड़ती, मतलब पत्तियाँ ऐसी डालनी होती हैं उनको।
हाँ, पत्तियाँ जो है काट के, ये पत्तियाँ काटी जाती हैं, काट के जो है उनको डाली जाती हैं।
अच्छा, और वो खुद ही उनको कुतर के खा लेते हैं, साफ कर देंगे पूरा।
वो बिल्कुल कुतर के साफ कर देंगे उनको। हाँ, और हफ्ते या 3 दिन के अंदर एक ट्रे को फिर उनकी जो है सफाई भी करनी पड़ती है।
तो उनको जिंदा रहने के लिए पानी वानी धूप वगैरह कुछ नहीं देनी होती, धूप से दूर रखो।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, इसके साथ ही इसी में पानी है, इसी में उनका जो है यही भोजन है उनका, इसी में सब कुछ है उनके लिए।
अच्छा,
ये जैसे ही केवल 22 दिन तक ही वो अपना जो है भोजन ग्रहण करते हैं।
उसके बाद मर जाते हैं।
हाँ, हफ्ते में एक बार वो ब्रेक लेते हैं, यानी खाना खाएंगे 4 और उसके बाद फिर 24 घंटे का उनका व्रत होता है।
अच्छा अच्छा, ऐसा।
हाँ, वो बिल्कुल नहीं खाते हैं फिर।
अच्छा
हाँ, 24 घंटे बाद व्रत होता है, फिर उसके बाद फिर 24 घंटे बाद वो खाना स्टार्ट करते हैं।
अच्छा,
ऐसे ही उनका जो है वो 3 टाइम होता है, चौथे टाइम के बाद वो खाना बंद कर देते हैं। 22 दिन तक लास्ट होता है, 22 दिन के बाद वो खाना पीना बंद हो जाता है उनका।
22 दिन तक ही जिंदा रहते हैं बस।
बिल्कुल 22 नहीं, जिंदा तो रहेंगे वो, लेकिन 22 दिन तक उनका खाना भोजन नहीं करेंगे 22 दिन के बाद।
अच्छा, खाने का। अच्छा, मतलब जिस दिन से पैदा हुए उस दिन से 22 दिन तक खाना खाएंगे, उसके बाद नहीं खाएंगे।
हाँ जी, फिर हाँ हाँ हाँ, क्योंकि वो बड़े हो जाते हैं, उसके बाद उनका कलर जो है ग्रे कलर में हो जाता है, वाइट कलर में होते हैं।
अच्छा।
उसके बाद ये पत्तियाँ खाने के बाद उनका कलर ग्रे हो जाता है, और ग्रे होने के बाद फिर वो क्या करते हैं, उनको हम एक दूसरी ट्रे में डाल देते हैं, उठाते हैं और एक दूसरी ट्रे में, तो जाली वाली ट्रे, उसमें डालते हैं। उसके बाद वो वहाँ अपनी प्रक्रिया चालू करते हैं रेशम बनाने की, बिल्कुल वहीं बनाते हैं।
रेशम बनाने की।
उसके बाद खुद एक गोला सा बनाते हैं अंडे की तरह, उसके अंदर घुस जाते हैं।
तो जो क्या कहते हैं, जब रेशम बनाते हैं तब वो ग्रुप में बनाते हैं, अलग अलग रखते हो सबको?
हाँ जी, नहीं वो मतलब जाली, हाँ एक ट्रे में जो है होती है, उसके बाद उसमें डाल देते हैं।
अच्छा, बिछा के, मतलब एक ट्रे में जितने बड़े बड़े आ गए। अच्छा अच्छा, जालियाँ सी लगी होंगी।
कम कम ही डालते हैं हम, उनकी क्वांटिटी कम करते हैं। सपोज करो 100 कीड़े, हाँ बिल्कुल ट्रे है, ट्रे में आपको दिखाता हूँ।
अच्छा, और ट्रे ट्रे तो होंगी ना आपके पास के? तो लास्ट में जो रेशम का धागा बन के आता है ना, वो ऐसा होता है। तो ये बेसिकली आपका सिल्क है जो इन्होंने जनरेट किया हुआ है। तो इसने एज एन सैंपल हमको दिखाया। तो कीड़े तो रेशम के अभी है नहीं, अभी अप्रैल और सितंबर में आते हैं। तो वो जब आएंगे तब शायद अगर मैं यहाँ पे रहूँगा तो एक बार आपको दिखाऊंगा। पर अभी फ़िलहाल ये है इनके पास। एक बार ट्रे देख के आते हैं इनके पास, है ना।
ट्रे में जो है हम अखबार बिछाते हैं, अखबार ये अभी तो हमने साफ़ करनी है, सफाई नहीं हुई इनकी।
अच्छा अच्छा।
इसके बाद इसमें साफ़ करके अखबार बिछाया जाएगा बाकायदा। ये एक पाउडर आता है, क्या नाम है उसका, सफाई करने वाला, मैं उसका नाम भूल गया अभी, उससे सफाई करके फिर इसको इस ट्रे में जो है अखबार बिछा के कीड़ों को रख दिया जाता है।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा
और उसके बाद इनके ऊपर, इसी के ऊपर जो है ये पत्तियां अपने जो है ऐसे टुकड़े करके ये डाल देते हैं, बस कटिंग करके।
अच्छा, ऐसे डाल दो है। ठीक है।
जब ये 22 दिन हो जाते हैं तो उसके बाद फिर इनकी जो है जाली है, हाँ ये जाली है, यही जाली हमने ट्रे में जो है डालनी है, खाली करके, ट्रे खाली करके पेपर बिछाया, ऊपर से जाली फोल्ड वाली इसमें लगा दी।
अच्छा, ये है जाली। अच्छा अच्छा,
जैसे उनका कलर ग्रे हुआ तो उसके ऊपर डाल दिया, और डालने के बाद वो अपनी प्रक्रिया चालू करते हैं।
डाल दिया।
एक कमरे में डाल दो उनको, ये रहे, नहीं नहीं धूप की नहीं, उनको इनके लिए टेम्परेचर होता है करीब 35, 32 से 35, 28 से 35, सॉरी 28 से 35 डिग्री।
अच्छा, तो धूप वूप की भी जरूरत नहीं है। अच्छा अच्छा
अगर ज़्यादा अगर गर्मी होगी तो वो जो है गर्मी से मर भी सकते हैं।
अच्छा, मर भी सकते हैं।
हाँ जी, हीट भी नहीं चाहिए।
तो अपने यहाँ मतलब मई में तो गर्मी ठीक ठाक पड़ी जाती है।
हाँ, मई में पड़ी जाती है, इसलिए उनके लिए कमरा बना रखा है, तो कमरे के अंदर ही रहेंगे वो।
अच्छा।
और उसमें कमरे में आपकी जो है खिड़कियाँ होनी चाहिए, ओपन होना चाहिए, थोड़ा हवा भी उनको लगे।
हाँ, मतलब हमारे वैसे दिन में ही ज़्यादा होता है टेम्परेचर, थोड़ा बहुत होता है, कोई दिक्कत है नहीं।
हाँ हाँ, वैसे वो सुबह शाम तो ठंडा ही रहता है।
और अप्रैल में आएगा तो अप्रैल में इतना कुछ।
हाँ हाँ हाँ, बाकी जो है चिड़िया या चींटियाँ, इनसे भी इनको
हाँ
इनसे बचाना है,
इनसे बचाना है।
हाँ, मेन वही गेम है।
हाँ, मेन वही है।
हाँ
बाकी इसमें जैसे आपके 4-5 दिन होंगे तो वो ग्रोथ करना स्टार्ट हो, जब उन्हें बंद हो गया, आप गोले को उठा के चेक करेंगे कहीं वो पिचक तो नहीं रहा है।
ऐसा। अच्छा, मतलब इसके अंदर कीड़ा होता है बेसिकली, तो वो अपने आसपास इसको बना के बनाएगा और फिर ऐसा बन जाएगा।
हाँ, अगर वो टाइट हो, बिल्कुल, हाँ जी,
तो इसके अंदर कीड़ा, मतलब एक छोटा सैंपल है, और उसके बाद कीड़ा खुद ही मर जाएगा इसके अंदर, मतलब मर जाता है इसी के अंदर और रेशम जनरेट हो जाएगा ऐसे।
ऐसा बन जाएगा। इससे बड़ा भी होता है, ये तो छोटा है लेकिन हाँ हाँ हाँ, कीड़ा इसके अंदर ही रहेगा। हाँ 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 जी। फिर उसके बाद इसको अगर आप टेस्ट करेंगे, दबा के देखेंगे, अगर ये टाइट हो गया तो आप जो है उनको निकालना चालू कर दीजिए।
हम्म हम्म। अच्छा,
निकाल के फिर पैक करके फिर वहाँ भेज देते हैं।
फिर ये गोले गवर्नमेंट ले जाती है, वो almora या फिर देहरादून, दो जगह जाता है, मतलब गवर्नमेंट के लोग ही आते हैं लेने।
फिर एक और गवर्नमेंट, हाँ देहरादून, हाँ दो जगह जाते हैं, गवर्नमेंट के लोग ही आते हैं।
चलो ठीक है, तो अप्रैल में आएंगे फिर आपके पास अब, है
अपना बिजनेस है।
बिल्कुल बिल्कुल, जरूर सर, आइए, अप्रैल में आइए, सितंबर में भी आइए।
ना। तो दोस्तों शाम की शुरुआत हुई है धूप और हल्की हल्की बारिश के साथ। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। उनको सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you so much for watching.